आबादी एक अरब 40 करोड और टैक्सपेर्स महज 1.5 करोड अब ऐसा नहीं होगा मोधी सरकार ने इसके लिए जो रास्ता चुना है वो गांधी गिरी का रास्ता है जिनसे टैक्स वसूलना है उन पर ही भरोसा करो उनका सम्मान करो और पूरी पारदर्शिता भी रखो जी हाँ टैक्सपेर्स की तादाद बढ़ाने के लिए टैक्सपेर्स चार्टर आ चुका है मतलब टैक्सपेर्स की परिशानी कम अफसरों की जवाब दे ही जादा समझो परिशानी खतम सरकारी खानून में ये पहल गांधी गिरी है गांधी गिरी से टैक्स सुधार, गांधी गिरी बढ़ाएगा टैक्स कलेक्शन, गांधी गिरी से मजबूत होगा देश रधानमंत्री नरिंद्र मोधी ने टैक्स रिफॉर्म की घोशना करते हुए इसके लिए अपनाये जा रहे चार तरीकों की चर्चा की है पहला, पॉलिसी ड्रिवन गवनेंस, मतलब ये कि जब शासन का आधार नीतियां हो तो गफलत की गुणजाईश कम हो जाती है दूसरा, आम नागरिकों पर भरोसा, मकसद ये कि जिने टैक्स दाइरे में लाना है उनका भरोसा भी कम करें, भरोसा भी जीतें दूसरा, तक्नीक में हियूमन इंटरफेस को कम कर तक्नीक का इस्तेमाल, ऐसा करके टैक्स सिस्टम में मानविये भूलों को खत्न किया जा सकेगा चौथा, मशीनरी में एफिशियंसी, इंटिग्रेटी, सेंसिविटी के गुणों का सम्मान, इसके जरीए अधिक से अधिक आबादी को टैक्स रिफॉर्म का हिस्सा बनाने में मदद मिलेगा पियेम मोदी ने दावा किया है कि देश में नियम कानून घटाने और काम का माहौल बनाने से निवेशकों का भरोसा बढ़ा है इस ओफ दोइंग बिजनेस में देश तिरे सटवे नमबर पर पहुँच गया है कुछ लोगों के कारण बहुत लोगों को परेशानी वाली टैक्स सिस्टम भी अब दुरूस्थ होने जा रहा है रिटर्न से लेकर रिफंड तक की व्यवस्था आसान कर दी गई है फाइल किये हुए रिटर्न की स्कूरूटनी चार गुना घट गई है अब दस लाग के बजाए दो करोड तक के मामले अदालतों में जाया करेंगे पांच लाग की आए पर टैक्स जीरो है कॉर्पोरेट टैक्स भी भारत में दुनिया के मुकाबले कम है मोदी जी दावे चाहें जो कर ले मगर देखना यही है कि अधिक से अधिक टैक्स वसूली का लक्ष लेकर शुरू किये गए इस रिफॉर्म से नए टैक्स पेर्स कितने जुड़ते हैं और सबसे बड़ी बात कि टैक्स कलेक्शन में कितनी बढ़ुतरी हो पाती है अगर ऐसा हुआ तो वाकई टैक्स रिफॉर्म में शासन की ये गांधी गिरी सफल मानी जाएगी और आप हमसे जुड़े रहने के लिए सबस्क्राइब करें यूट्यूब पर फॉलो करें ट्विटर पर और लाइक करें फेस्बुक पर और ज्यादा जानकारी के लिए न्यूज नशा की वेब साइट पर जाएए आपको टाइप करना होगा सिर्फ न्यूज नशा